हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो देखो है ना, बात ऐसी है, आ, मैंने ये चीज़ नोटिस की है कि जब lecture एक से डेढ़ घंटे तक का हो जाता है तो आप लोग उसे देखना पसंद नहीं करते, बट अगर थर्टी मिनट्स तक का lecture होता है तो आप हिम्मत करके देख लेते हो, राइट। हो सकता है आप लोग बोर हो जाने होने लग जाते होंगे या फिर कुछ भी रीज़न रहा हो, बट ये चीज़ मैंने नोटिस की है। इसी वजह से मैं ये वाला जो lecture है बायो का, चाहे बायो का हो चाहे chemistry का हो या फिर फिजिक्स का हो, मैं ट्राई करूँगी ओनली थर्टी मिनट्स का ही lecture हो, ठीक है। क्योंकि और अगर आप बोलो कि ठीक है मैम चल जाएगा एक डेढ़ घंटे का भी, हम पक्का पूरी देखेंगे, तो आप मुझे कमेंट करना। अगर इस वीडियो के नीचे ठीक ठाक से कमेंट आए बच्चों के तो पक्का जैसे आती है एक डेढ़ घंटे का lecture वैसे ही आएगा, क्योंकि मैं ये ट्राई करती हूँ एक वीडियो में कम से कम एक lecture कंप्लीट करवा दूँ, इसी वजह से वो लंबी हो जाती है। बट अगर आप देखोगे ही नहीं तो फिर क्या मतलब है इतनी मेहनत करने का, ठीक है। तो ये थर्टी मिनट का lecture होने वाला है, जितना होगा अपन उतना करते हैं। और देखो ये वाला टॉपिक फुल्ली ncert based है, है ना, फुल्ली ncert based है। अगर आपको ये वाला lecture बहुत अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करोगे और कमेंट करके बताओगे कि आपको ऐसे ही ncert level वाला ही पढ़ना है, क्योंकि ये बुक, ये ncert book से ही उठाया गया मैटर है, ठीक है। मुझे उत्सर्जन तंत्र किसी भी बुक में ढंग से मिला नहीं था, इसी वजह से मैंने ncert book को प्रेफर करा है as a reference. NCERT book ही लिए, और ये मटेरियल पूरा ncert based है टोटली। अगर आपको यही वाला सही लगे कि चलो मैम ncert पढ़ेंगे हम तो, तो बता देना, मैं आपको आगे से जितने भी टॉपिक होंगे सब ncert से पढ़ा दूंगी। तो उत्सर्जन तंत्र क्या होता है सबसे पहले वही देखना है। तो देखो, प्राणियों द्वारा उत्सर्जित होने वाले नाइट्रोजनी अपशिष्टों में मुख्य रूप से अमोनिया, यूरिया और यूरिक अम्ल है। देखो बात ऐसी है कि शरीर में है ना बहुत सारे आ, ऐसे पदार्थ हैं जिनको बाहर निकालना ज़रूरी होता है, बट जो जैसे शरीर में अपन भोजन लेते हैं तो भोजन के अंदर कार्बोहाइड्रेट भी होता है, वसा भी होती है और क्या होता है, प्रोटीन भी होती है। तो जो कार्बोहाइड्रेट तथा वसा के अपचयन से जो बन पदार्थ बनते हैं ना, उनका तो बाहर वो इजीली निकल जाते हैं, तो उन दिक्कत उनकी नहीं आती। दिक्कत किन के लिए आती है? आ, प्रोटीन के प्रोटीन के अपचयन के बाद में जो बचते हैं ना जटिल नाइट्रोजनी पदार्थ, उनके उनको बाहर कैसे निकाले शरीर से, इसमें दिक्कत आती है। और उन्हीं को अपन ने नाइट्रोजनी अपशिष्टों का नाम दिया है, जिसके अंदर क्या आता है, अमोनिया है, यूरिया है तथा यूरिक अम्ल, ठीक है। इनमें अमोनिया सर्वाधिक टॉक्सिक है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा हानिकारक कौन सी है, अमोनिया है। और इसके निष्कासन के लिए अत्यधिक जल की आवश्यकता होती है। जो अमोनिया होता है वो सर्वाधिक टॉक्सिक है तथा इसके निष्कासन के लिए सबसे ज़्यादा जल की आवश्यकता होती है। यूरिक अम्ल जो है वो कम आवेश है और जल की कम मात्रा के साथ भी शरीर से बाहर निकाले जा सकते हैं। अमोनिया के उत्सर्जन की प्रक्रिया को अमोनियोत्सर्ग अमोनियोत्सर्ग प्रक्रिया कहते हैं। अनेक अस्थिल मछलियाँ उभयचर, जलीय कीट अमोनिया उत्सर्जी प्रकृति के हैं, ठीक है। अमोनिया सरलता से घुलनशील है। अमोनिया जो है वो आसानी से पानी में घुल जाती है, इसलिए आसानी से अमोनियम आयनों के रूप में शरीर की सतह या मछलियों के जो क्लोम होते हैं ना, गिल, जिनके सहायता से वो श्वसन क्रिया करती हैं, की सहायता से विसरण द्वारा उत्सर्जित हो जाते हैं। इस उत्सर्जन में वृक्क की कोई अहम भूमिका नहीं होती। देखो जो अस्थिल अस्थिल मछलियाँ हैं या उभयचर या जलीय कीट है, इनको वृक्क की ज़रूरत ही नहीं होती, जबकि आपको पता है हम लोगों के अंदर मतलब मनुष्य में वृक्क पाए जाते हैं, तो इनको ज़रूरत क्यों नहीं होती? क्योंकि इन ये लोग क्या करते हैं ना, अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। अमोनिया का उत्सर्जन इजीली ये घुलनशील है, इस वजह से ये घुल जाता है और इसको क्लोम की सहायता से या फिर शरीर की सतह से इजीली मतलब बाहर उत्सर्जित किया जा सकता है, ठीक है। इसी वजह से इनको वृक्क की कोई आवश्यकता नहीं है और इनके अंदर होते भी नहीं है, अहम भूमिका नहीं है मतलब ये। इन प्राणियों को अमोनिया उत्सर्जी कहा जाता है। अमोनिया उत्सर्जी को इंग्लिश में बोलते हैं अमीनोटेलिक। देखो कंफ्यूज हो सकते हो तो ध्यान रखना, अमोनिया है ना यहाँ पे लिखा हुआ, तो अमोनिया का अमोनिया का आप ये एमोन ले लो, ठीक है, मतलब ये अमोनी है तो ये अमोनो यहाँ से याद रख लो आप, क्योंकि अभी आगे अपन देखेंगे जिसके अंदर अमीनो अम्ल भी है तो आप कंफ्यूज हो सकते हो, इसी वजह से अमोनिया का ध्यान रखना, अमोनो है यहाँ पे, ठीक है। एक दो बार देखोगे या फिर एक पेपर पे लिख लेना, जो अमोनिया उत्सर्जित करते हैं वो अमोनिया उत्सर्जी है, जो यूरिया यूरियोटेलिक क्या होते हैं अपन जैसे जैसे पढ़ते जा रहे हैं मैं समझा रही हूँ ना, तो मैं आपको हमेशा बोलती हूँ एक, एक कम से कम एक पेपर लेके बैठा करो, जो important बताया है कम से कम वो तो लिख ही लिया करो, ठीक है। देखो स्थलीय आवास में अनुकूलन हेतु जल की हानि से बचने के लिए प्राणी कम आविष्ट नाइट्रोजनी अपशिष्टों जैसे यूरिया, यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। अब देखो जो पानी में रहती है मछलियाँ उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना, वहाँ पे पानी की प्रचुर मात्रा है, कितना भी पानी खर्च करे। बस जैसे हम जैसे लोग हैं, है ना, जो प्राणी हो गए, है ना, इनका जल की हानि से बचने के लिए क्या होता है ना कि ऐसे अनुकूलन होते हैं जो स्थलीय आवास में रहते हैं, मतलब जो ज़मीन पे रहते हैं, ऐसे अनुकूलन हो, हो जाते हैं उनके शरीर में डेवलप कि जो नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ है जैसे कि यूरिया हो गया, यूरिक अम्ल हो गया ना, इसका उत्सर्जन करते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि वो चाहते हैं कि उनकी पानी की हानि इतनी ज़्यादा ना हो, मतलब पानी जल की हानि से बचने के लिए ही ऐसे अनुकूलन डेवलप हो जाते हैं कि उसकी वजह से यूरिया तथा यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं, ना कि अमोनिया का। स्तनधारी कई स्थलीय उभयचर और समुद्री मछलियाँ मुख्यतः यूरिया का उत्सर्जन करते हैं और यूरिया का उत्सर्जन करने वाले क्या कहलाते हैं? यूरिया उत्सर्जी। देखो हिंदी में इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यूरियोटेलिक और यूरिया उत्सर्जी।
इन प्राणियों में उपापचयी क्रियाओं द्वारा निर्मित अमोनिया को यकृत द्वारा यूरिया में परिवर्तित कर रक्त में मुक्त कर दिया जाता है, जिसे वृक्कों द्वारा निस्यंदन के पश्चात उत्सर्जित कर दिया जाता है। कुछ प्राणियों के इसमें क्या होता है ना कि जो मतलब उपापचयी क्रियाओं के द्वारा जो अमोनिया बनती है ना, उस अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है। और ये काम कौन करता है? ये काम करता है यकृत। यकृत बहुत important है, ये जो अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देता है और ये यूरिया में परिवर्तित कर रक्त में मुक्त कर देता है। और इस यूरिया को कहाँ छोड़ देता है? रक्त में छोड़ देता है। और रक्त रक्त में छोड़ने के बाद में क्या होता है? रक्त के अंदर निस्यंदन की प्रक्रिया होती है, जिसके अंदर क्या होता है, इस ब्लड को बेसिकली छाना जाता है। हम डिटेल में आगे देखेंगे कि वृक्क में निस्यंदन क्रिया कैसे होती है और क्या होती है। कि वृक्कों की आधात्री में अपेक्षित परासरणता को बनाए रखने के लिए यूरिया की कुछ मात्रा रह जाती है। देखो आ, कुछ प्राणियों में ऐसे वृक्क होते हैं, मतलब कुछ प्राणियों के जो वृक्क होते हैं ना, उसके अंदर आ, कुछ मात्रा यूरिया की रह जाती है और वो इसलिए रहती है ताकि वहाँ पे जो परासरणता है, अपने परासरण दाब वगैरह सुना होगा ना, तो परासरणता को मेंटेन करने के लिए वहाँ पे यूरिया थोड़ी बहुत रहती है। आपसे पूछा जा सकता है कि वृक्कों के अंदर जो कम थोड़ी सी मात्रा में यूरिया रहती है वो क्यों रहती है, तो याद रखना परासरणता को बनाए रखने के लिए। सरीसृपों, पक्षी पक्षियों, स्थलीय घोंघों, कीटों में नाइट्रोजनी अपशिष्ट यूरिक अम्ल होता है और उत्सर्जन जल की कम मात्रा के साथ गोलिकाओं या पेस्ट के रूप में होता है। मैंने गलती से I think ammonia उत्सर्जी बताया था ना, तो अमीनो अम्ल बोल दिया था, याद रखना वो यूरिक अम्ल है। छोटी मोटी गलतियां तो चलती रहती हैं, बट हाँ करेक्शन करवा दो वो ज़्यादा बेटर होता है, तो ध्यान रखना। अपन ने सबसे पहले पढ़ा था अमीनो उत्सर्जी जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, उसके बाद में हमने पढ़ा था यूरिया उत्सर्जन जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, और अब हम पढ़ रहे हैं यूरिकोटेलिक जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। तो अम, आपसे पूछा जा सकता है कि पक्षी कौन सी कैटेगरी में आते हैं, तो ध्यान रखना जो पक्षी हैं वो यूरिक अम्ल उत्सर्जी की कैटेगरी में आते हैं, यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। ठीक है, प्राणी जगत में कई प्रकार के उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं। प्राणी जगत में कई प्रकार के उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं। अधिकांशतः अकशेरुकियों में यह संरचना सरल नलिकाकार रूप में होती है, जबकि कशेरुकियों में जटिल नलिकाकार अंग होते हैं जिन्हें वृक्क कहते हैं। तो वृक्क एक तरह से क्या है, नलिका ही है, बट कैसी, जटिल। ठीक है, इन संरचनाओं के प्रमुख रूप नीचे दिए गए हैं। अब देखो वृक्क भी कई तरह के हैं, आदि वृक्क मतलब प्रोटोनेफ्रीडिया या फिर ज्वाला कोशिकाएं। आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि ज्वाला कोशिकाएं जो है जो उत्सर्जन का काम करती है किसमें पाई जाती है, तो ध्यान रखना प्लेटी हेलमंथीज जो चपटे कृमि होते हैं ना, जैसे प्लेनेरिया वगैरह, तो इनके अंदर ज्वाला कोशिकाएं उत्सर्जन का काम करती है। ज्वाला कोशिकाएं वाकई में बहुत important है। इसके अलावा जो रोटीफर है वो कुछ एनालिड्स में, सिफेलो कोडेट है वो एम्फियोक्सिस में आदि में उत्सर्जी संरचना के रूप में पाए जाते हैं। आदि वृक्क प्राथमिक रूप से आयनों व द्रव के आयतन नियमन जैसे परासरण नियम से संबंधित है।
केंचुए व अन्य एनिलिड में नलिकाकार उत्सर्जी अंग वृक्क पाए जाते हैं। वृक्क नाइट्रोजनी अपशिष्टों को उत्सर्जित करने तथा द्रव और आयनों का संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं। तो वृक्क बेसिकली क्या काम करते हैं कि जो नाइट्रोजनी अपशिष्टों को उत्सर्जित करने, मतलब जो नाइट्रोजनी अपशिष्ट थे ना, उनको तो बाहर निकाल दिया। जैसे कि अभी हमने देखा था कि क्या करता है, यकृत जो होता है वो अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देता है और उस यूरिया को ब्लड में मिक्स करने के बाद में वो निस्यंदन प्रोसेस के लिए वृक्क में भेज देता है, ठीक है। तो बाद में उसको उत्सर्जित करने का कार्य कौन कर रहा है, वृक्क कर रहा है। तो उत्सर्जित करने तथा द्रव और आयनों का संतुलन बनाए रखने में सहायता करता है। ये चीज़ ध्यान रखना कि ये द्रव और आयनों का जो संतुलन है उसको बनाए रखने में भी हेल्प करता है। तिलचट्टों सहित अधिकांश कीटों में उत्सर्जी अंग के रूप में मेलपीघी नलिकाएं पाई जाती है। आपसे पूछा जा सकता है मेलपीघी नलिकाएं किसमें पाई जाती है। अगर आपने आ, वैसे तो आजकल तो आपको पता है कि जूलॉजी का जूलॉजी के प्रैक्टिकल्स के अंदर आ, इनका मतलब आ, जैसे पहले क्या होता था, पुराने टाइम में मेंढक को काटा जाता था, है ना, कॉकरोच को काट के हर चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता था। बट आजकल क्या स्पेसिमेन रखे होते हैं, आपको पता है आपके lab में भी ऐसे रखे होते हैं जैसे मरे हुए जंतु रखे हुए हैं, स्पॉट्स बोलते हैं I think उनको। हाँ, अब बहुत टाइम हो गए जूलॉजी lab में मुझे गए हुए तो इतना तो ध्यान नहीं है, बट हाँ हल्का फुल्का आइडिया है। तो कहने का मतलब ये है, आपने देखा होगा वहाँ पे कॉकरोच वगैरह पड़े रहते हैं, बट हाँ चाहे कुछ भी हो, अब इनको जंत मतलब इनको जीव जंतुओं को काटना बैन है, प्रैक्टिकल के अंदर नहीं काटने देते। बट फिर भी आपने प्रोजेक्ट फाइल तो बनाई होगी ना, जिसमें बहुत से बच्चे केचुए पे प्रोजेक्ट बनाते हैं कि कोई आ, मतलब अगर अगर हाँ सुनो सुनो, अब कोई बोले कि हम तो मैम अभी अभी ट्वेल्थ करके आए हैं, हमने तो अभी बीएससी में नहीं गए हैं, तो I think eleven twelfth में भी ऐसा तो होना ही चाहिए बायो के प्रैक्टिकल में। मुझे कंफर्म तो याद नहीं है, बट जहाँ तक याद है केचुए का भी अपन क्रॉस सेक्शन वगैरह देखते हैं और कॉकरोच का भी देखा जाता है। तो ऐसे कुछ है, मेंढक के बारे में भी मतलब पढ़ सकते हैं, मेंढक भी कोई टॉपिक लेके प्रोजेक्ट कार्य उस पर कर सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो तिलचट्टे होते हैं ना, तो जब अपन ये वाला प्रैक्टिकल करते हैं ना तो इसमें उत्सर्जी अंग कौन से हैं और पाचन क्रिया कैसे होती है, ये सब डिटेल में पढ़ते हैं अपन उस जीव के बारे में, इसीलिए वो याद आ गया मेरे को। तो याद रखना तिलचट्टों के अंदर मेलपीघी नलिकाएं पाई जाती है जिनके द्वारा उत्सर्जन होता है। तो एक तो आप ध्यान रखना ज्वाला कोशिकाएं किसमें पाई जाती है, तो प्लेटी हेलमिन्थीज में पाई जाती है। क्या काम करती है, उत्सर्जन का काम करती है। और जो मेलपीघी नलिकाएँ हैं वो तिलचट्टों में पाई जाती है और क्या काम करती है, तो ये भी उत्सर्जन का काम करती है। तो ये दो काम हो गया है ना। अब देखो मेलपीघी नलिकाएं नाइट्रोजनी अपशिष्टों के उत्सर्जन तथा परासरण नियमन में भी मदद करती है।
हाँ हाँ आपको झींगा और या फिर प्रॉन का भी टॉपिक लेने के लिए मतलब ऑप्शन होता है उस टाइम पे, प्रैक्टिकल के टाइम पे। जैसे क्रस्टेशिया प्राणियों में श्रृंगी ग्रंथियां पाई जाती हैं जिनको एंटी एंटीनल ग्लैंड या हरित ग्रंथियां उत्सर्जन का कार्य करती है। अब आपसे कोई पूछे, वैसे ये इतना important नहीं है जितना ज्वाला कोशिकाएं मेलपीगी नलिकाएं हैं, बट फिर भी ध्यान रखना श्रृंगी ग्रंथियां किसमें होती है, झींगे के अंदर होती है। मानव उत्सर्जन तंत्र, मनुष्य में उत्सर्जित तंत्र एक जोड़ी वृक्क होता है। अब मानव उत्सर्जन तंत्र के अंदर क्या क्या होता है ध्यान रखना, एक जोड़ी वृक्क होते हैं, एक जोड़ी मूत्र नलिका, एक जो एक मूत्राशय होता है, एक मूत्र मार्ग होता है। और वृक्क जो है वो सेम के बीज की आकृति के होते हैं। कैसे होते हैं, गहरे भूरे लाल रंग के होते हैं तथा ये अंतिम वक्षीय और तीसरी कटी कशेरुका के समीप उदर गुहा में कहाँ स्थित होते हैं वृक्क, उदर गुहा में आंतरिक पृष्ठ सतह पर स्थित होते हैं। आपसे कोई नहीं पूछ रहा कि वृक्क कौन से कलर का होता है, कितने जोड़े होते हैं और कहाँ स्थित होते हैं, बट फिर भी ये एक जनरल नॉलेज जैसा है, आ, क्योंकि आप अगर उत्सर्जन तंत्र पढ़ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि वृक्क के बारे में कि कहाँ होता है, कैसा होता है। इसी वजह से ये आ, अगर आप लोगों को बताया भी जा रहा है और अगर आप लोगों की नॉलेज बढ़ भी रही है तो उसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपका नुकसान हो रहा है या आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, अच्छी ही चीज़ बताई जा रही है, ठीक है। तो ये कहाँ होते हैं, उदर गुहा में होते हैं। उदर गुहा में आंतरिक पृष्ठ सतह पर स्थित होते हैं। अब देखो वयस्क मनुष्य के प्रत्येक वृक्क की जो लंबाई है ना वो 10 से 12 सेंटीमीटर होती है। जो वृक्क की लंबाई है वो कितनी होती है, 10 से 12 सेंटीमीटर, और चौड़ाई कितनी होती है, 5 से 7 सेंटीमीटर, मोटाई होती है 2 से 3 सेंटीमीटर तथा भार लगभग 120 से 170 ग्राम होता है। वृक्क के केंद्रीय भाग की भीतरी अवतल को कॉनकेव सतह के मध्य में एक खांच होती है, जो वृक्क के भीतर की तरफ है ना एक कॉनकेव होता है, आ, सतह मतलब कॉन अवतल को कॉनकेव मतलब भीतरी अवतल को ही कॉनकेव बोला गया है। सतह के मध्य एक खांच होती है जिसे हाइलम कहते हैं। तो आपको पता होना चाहिए, आप इतना ध्यान रख लो ओनली, वृक्क के अंदर भीतर की तरफ हाइलम होता है, ठीक है। इसे होकर इससे होकर मूत्र नलिका, रक्त वाहिनियाँ और तंत्रिकाएं प्रवेश करती हैं। हाइलम के भीतरी ओर कीप के आकार की रचना होती है जिसे वृक्कीय श्रोणी या पेल्विस कहते हैं। अब देखो ये जो हाइलम है ना, अभी अब डायग्राम से सब समझा दूंगी। तो हाइलम के भीतर की ओर क्या होता है, कीप के आकार की रचना होती है जिससे क्या होता है, वृक्कीय श्रोणी या पेल्विस कहते हैं तथा इससे निकलने वाले प्रक्षेपों प्रोजेक्शन को चस्क कहते हैं, ठीक है। अब डायग्राम देख लेते हैं। तो देखो ये कितना सुंदर सा डायग्राम है, ये भी एनसीईआरटी बुक से लिया हुआ है। अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी है या सोच रहे हो कि यार एनसीईआरटी से बेस्ट कुछ भी नहीं होता, तो आप कमेंट करना, मैं आपको बायो के टॉपिक एनसीईआरटी से करवाने के लिए तैयार हूँ। बट हाँ टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि आपको भी पता है, देख लो कितनी मेहनत लगती है। पहले बुक से प्यारी प्यारी सी पिक क्लिक करो, उसके बाद स्लाइड्स बनाओ, उसके बाद थोड़ा बहुत खुद समझो, फिर आपको अच्छे से समझाओ, तो थोड़ा ज़्यादा सा हो गया ना मेहनत, पर कोई बात नहीं, ये भी करेंगे। अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है और आपका रेस्पॉन्स अच्छा रहा तो इसी वजह से मैंने आज की पूरा टॉपिक ये एनसीईआरटी बेस्ड बनाया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि एनसीईआरटी लेवल का बताओ मैम कहाँ से पढ़ें, तो एनसीईआरटी के लेवल का एनसीईआरटी से बेस्ट कुछ भी नहीं होता। ठीक है, तो ये है मानव का उत्सर्जन तंत्र। देखो इसमें क्या क्या है। आ, ये पश्चिम महाशिरा होती है, ठीक है, ये पेल्विस है। अभी मैंने बताया था ना आपको पेल्विस जो वृक्क की श्रोणी होती है तो वो कहाँ होती है, आ, ये जो हाइलम है ना, ये अंदर की तरफ होता है ना, ये आ, कीप जैसा, ये ये हाइलम वाला पार्ट है, ये अंदर वाला पार्ट जो है, ठीक है। और यहाँ पे पेल्विस होती है जिसको वृक्क की श्रोणी के नाम से भी जाना जाता है। आ, ये अंदर वाला जो पार्ट है इसको मेडुला बोला गया है, और जो ये बाहर वाला पार्ट है ना, ये जो आपको ये पिंक पिंक दिख रहा है ये वाला, उसको वलकुट बोला गया है, ठीक है। और ये जो ये कटे कटे से दिख रहे हैं ना ये वाले, ये वाले जो है वो मेडुला पार्ट में आ रहे हैं। इसके अलावा इसको अधिवृक्क बोला गया है। ये वृक्क धमनी होती है, ये वृक्क सिरा होती है, ये वृक्क होते हैं, और ये पृष्ठ महाधमनी है ये वाली, ठीक है। इसमें दो हैं महा महाधमनियाँ, एक तो ये पृष्ठ नहीं, एक तो ये पृष्ठ महाधमनी और एक ये पृष्ठ पश्चिम महाशिरा होती है, ठीक है। एक मूत्राशय होता है, अभी बताया था आपको, और एक मूत्रमार्ग होता है। तो ये तो हमने देख लिया मानव उत्सर्जन तंत्र का डायग्राम। तो वृक्क की जो बाहरी सतह होती है तो उस पर दृढ़ संपुट होता है, मैंने अभी आपको बताया था डायग्राम में। वृक्क में दो भाग होते हैं, बाहरी वलकुट जिसे कॉर्टेक्स कहा जाता है तथा भीतरी मध्यांश जिसे मेडुला बोला जाता है। आ, अभी आपको बताया था ना, ये देखो ये जो बाहरी भाग होता है ये तो वलकुट, और ये जो अंदर वाला पार्ट होता है इसको मेडुला बोला जाता है, ठीक है। मध्यांश कुछ शंक्वाकार पिरामिड में बटा होता है जो कि चस्कों में फैले रहते हैं। वलकुट मध्यांश पिरामिड के बीच फैलकर वृक्क स्तंभ बनाते हैं जिन्हें बर्तीनी स्तंभ कहते हैं। तो टेंशन ना लो, ये भी हम डायग्राम से समझाऊंगे आपको कि बर्तीनी स्तंभ क्या होता है, ठीक है। प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख जटिल नलिकाकार संरचना वृक्काणु पाई जाती है। अब ध्यान रखना, जो वृक्काणु है, वृक्काणु को इंग्लिश में बोलते हैं नेफ्रॉन। नेफ्रॉन याद रखना बहुत ज़्यादा इजी है, बट वृक्काणु थोड़ा बोलने में भी जोर आ रहा है तो सोच लो आपको तो याद रखना है कि प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख जटिल नलिकाकार संरचना वृक्काणु पाए जाते हैं। आप सोच भी नहीं सकते, इन्नू से वृक्क के अंदर 10 लाख जटिल नलिकाकार संरचना पाई जाती है जिसे वृक्काणु कहते हैं। और ये क्या होती है, क्रियात्मक इकाई होती है। अगर वैसे इतना इजी सवाल तो आता नहीं है, बट फिर भी अगर बाई चांस एग्जामिनर का मूड बन गया तो वृक्क की जो क्रियात्मक इकाई है वो क्या है, नेफ्रॉन। प्रत्येक वृक्काणु के दो भाग होते हैं जिन्हें गुच्छ मतलब गुच्छे वाले को ग्लोमेरुलस तथा और वृक्क नलिका कहते हैं। देखो प्रत्येक जो वृक्काणु है ना, मतलब जो नेफ्रॉन है, नेफ्रॉन के दो भाग होते हैं, ग्लोमेरुलस और वृक्क नलिका। गुच्छा वृक्कीय धमनी की, एक सेकेंड, गुच्छा वृक्कीय धमनी की शाखा अभिवाही धमनिकाओं से बनी केशिकाओं, देखो ये कोशिका नहीं है, केशिकाओं है, ध्यान से पढ़ना, कैपिलरी बोलते हैं इसको, का एक गुच्छ है। ग्लोमेरुलस से रक्त अपवाही धमनिका द्वारा लिया ले जाया जाता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट और ध्यान रखने वाली बात है कि जो ग्लोमेरुलस है वहाँ से रक्त कौन ले जाता है, तो ध्यान रखना अपवाही धमनिका द्वारा लिया जा ले जाया जाता है, अभिवाही धमनिका द्वारा नहीं, अपवाही अपवाही धमनिका द्वारा ले जाया जाता है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ग्लोमेरुलस से जो रक्त है वो कौन सी धमनी ले जाती है, ऑप्शन में अपवाही भी दे सकते हैं, अभिवाही भी दे सकते हैं, तो आप ध्यान रखना अपवाही। आप इसको इंग्लिश में याद रखो, ज़्यादा इजी रहेगा कि एफरेंट आर्टेरि आर्टेरियोल, तो एफरेंट से याद रख लो, ई आ रहा है ना, मतलब बाहर, क्योंकि इसके अंदर ए आ रहा है तो ई से एंड याद रख लो आप तो, या फिर ई से रख लो बाहर ही, ठीक है। एक्स एक्सटर्नल जैसे होता है ना, एक्सटर्नल फोर्स वगैरह, बाहरी बल, तो बाहर याद रख लो आप तो, मतलब रक्त को बाहर की तरफ कौन ले जाती है, ग्लोमेरुलस से अपवाही धमनिका। और बाकी आप इलेवन ट्वेल्थ कर चुके हो हैं, थोड़ा चीज़ तो आप लोग रटने में माहिर होंगे साइंस के अंदर, बायो के अंदर तो आपको पता है सब मेमोरी बेस्ट है। बस ये है कि मैं आपको पढ़ाती हूँ तो थोड़ा सा समझ में आ जाएगा तो अच्छे से याद हो जाएगा और कुछ नहीं। तो देखो अभी मैंने आपको बताया था बर्तिनी के स्तंभ क्या है, तो देखो बर्तिनी के स्तंभ ये है, ये वाले, ये जो येलो येलो दिख रहे हैं ना आपको, ये येलो, ये येलो, ये येलो, ये येलो, और ये बना कैसे है, ये जो वलकुट वाला पार्ट है ना, ये वलकुट वाला पार्ट मेडुला के अंदर जाके स्तंभ बना लेते हैं। ये देखो ये वाले स्तंभ, इसी को बर्तिनी के स्तंभ बोलते हैं। और ये वृक्क आवरण है और ये मध्यांश पिरामिड कहलाते हैं, ये कैल्किस है और ये वृक्क धमनी है, ये वृक्क शिरा है, ये वृक्क पेल्विस है। वृक्क पेल्विस के बारे में आपको बताया था ना, एक सेकेंड, अरे तो वृक्क पेल्विस के बारे में आपको अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था ना कि जो वृक्क श्रोणी होती है उसी को ही पेल्विस कहा जाता है इंग्लिश के अंदर, ओके। तो कंफ्यूज मत होना पेल्विस नाम देख के। और ये मूत्रवाहिनी है, तो ये आपको जो वृक्क का भाग है जो समझाया था अभी पढ़ाया था उसी का डायग्राम है। ये डायग्राम भी एनसीईआरटी से लिया हुआ है, तो आपको सब चीज़ एक जगह मिल रही है, तो इसके लिए तो लाइक बनता है, ओके। अब देखो यह है रक्त वाहिनियाँ, वाहिनियाँ तथा नलिकाएं प्रदर्शित करता हुआ एक नेफ्रॉन। अभी हमने बात की थी ना कि वृक्क के अंदर वृक्काणु होते हैं बहुत सारे, और ये क्या होती है, वृक्क की क्रियात्मक इकाई होती है। तो ये जो नेफ्रॉन है उसी का डायग्राम बता शो कर रखा है। तो देखो इसके अंदर अभिवाही धमनिका शो कर रखी है, अपवाही धमनिका, तो अभी आपको बताया था अपवाही धमनिका का काम क्या होता है, ग्लोमेरुलस से रक्त ले जाने का काम जो करती है वो अपवाही धमनिका करती है। और ग्लोमेरुलस कोशिका गुच्छ ये होता है, ये बोमेन संपुट है, ये जो, ये आपको ये रेड वाली दिख रही है ना, ये इसे तो बोला गया समीपस्थ संवालित नलिका, है ना। बट ये जो येलो वाली दिख रही है ना, ये वाली येलो, इसको बोला गया दूरस्थ संवालित नलिका। बट ये वाला जो है ये इसको बोला जाता है संग्रह नलिका, ठीक है। और ये आरोही भुजा है, ये वाले अवरोही भुजा है, ठीक है। इसके बाद में ये वासा रेक्टा होता है। वासा रेक्टा क्या होता है ये अभी आगे देखेंगे अपन। और ये हैनले पास है। तो ये हो गया एक स्ट्रक्चर हो गया, सुंदर सा, ब्यूटीफुल सा, कलरफुल सा, है ना, कैसा भी मान लो, एकदम चमकता हुआ। बस आपको याद रहना चाहिए, ये सिर्फ आपको हल्का फुल्का समझाने का हेल्प कर सकते हैं। अब देखो हमने ये जो बोमेन संपुट बताया ना मैंने यहाँ पे, ये वाला, ये वाला बोमेन संपुट, इसी को ही इन्होंने अलग से डायग्राम देके समझा रखा है कि बोमेन संपुट या फिर मेलपीगी का या वृक्क कार्पल्स क्या होते हैं। तो देखो इसके अंदर अभिवाही धमनी को शो कर रखा है, इसके अलावा एक अपवाही धमनी होती है, और अपवाही धमनी का काम अब तक तो याद हो जाना चाहिए। बताओ क्या था कि ग्लोमेरुलस से रक्त ले जाने का काम कौन करती है, अपवाही धमनी का करती है, ठीक है। और ये तो पता ही है आपको बोमेन संपुट है। देख तो लो तीस मिनट होने वाले हैं। आज तो आपको lecture तीस मिनट का ही मिलेगा, चाहे टॉपिक कंप्लीट हो या नहीं हो, मुझे पता तो चले कितने लोग वीडियोस देख रहे हैं ना। और वृक्क नलिका, वृक्क नलिका दोहरी झिल्ली युक्त प्याले नुमा बोमेन संपुट से प्रारंभ होती है। अब आपको बता दिया ये बोमेन संपुट होता है तो इसी से ही वृक्क नलिका निकलती है, और जिससे, जिसके भीतर गुच्छ होता है, गुच्छ और बोमेन संपुट मिलकर मेलपीगी काय अथवा वृक्क कणिका कार्पल्स बनाते हैं। तो बोमेन संपुट से एक अति कुंडलित समीपस्थ संवलित नलिका निकलती है। देखो एनसीईआरटी में सब कुछ डिटेल में दिया होता है, इसीलिए सब लोग बोलते हैं आप गाइड से पढ़ लो, बट गाइड में काफ़ी शॉर्ट के अंदर दे रखा है, ठीक है। तो आप चाहो तो एनसीईआरटी से पढ़ सकते हो, बट हाँ important important चीज़ों पर ही फोकस करना। आप एक बार के लिए पूरी एनसीईआरटी बुक से टॉपिक रीड आउट कर सकते हो, बट ऐसा नहीं है कि एनसीईआरटी में अगर तेरह पन्ने दे रखे हैं तो आपको तेरह के तेरह पन्ने याद रखने हैं। आपको ये देखना है आपके सिलेबस में किस लेवल के सवाल आते हैं, एक तो ये देखना है पेपर में किस लेवल के सवाल आते हैं, बाकी ये देखना है कि सिलेबस में कौन-कौन से टॉपिक मेंशन है, ओनली वही आपको करना है, ठीक है। या फिर आपको important लगे कि हाँ ये पूछा जा सकता है, वो देखना है। ऐसा नहीं है कि पूरी एनसीईआरटी रटने बैठ जाओ, वरना आप खुद सोचो इलेवन ट्वेल्थ का तो सिलेबस कोई कम थोड़ी है, पूरा एक साल लगता है जब जाके ट्वेल्थ का सिलेबस अच्छे से बच्चे कवर कर पाते हैं, और आप इलेवन ट्वेल्थ दोनों का कर लोगे तीन महीने के अंदर, कोई मजाक थोड़ी है, हैं? तो आप लोग समझ रहे होंगे मेरी बात। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर एनसीईआरटी से भी पढ़ रहे हो तो देखो मैं आपको फटाफट पढ़ा रही हूँ, मैं चाहूँ तो उत्सर्जन वाला टॉपिक डेढ़ घंटे में पूरा कंप्लीट करके अच्छे से समझा के पढ़ा सकती हूँ। इसी, अ, मतलब इन्हीं स्लाइड से तेरह स्लाइड्स बनी है इस वाले टॉपिक की, बट मेरे को पता है आप इतनी लंबी वीडियोस देखते ही नहीं हो तो मैं क्यों बनाऊँ। आप तीस मिनट की मुश्किल से देख पाते हो, क्योंकि फिजिक्स की जो क्लास डाली थी उस पर रेस्पॉन्स काफ़ी अच्छा आया, तो मुझे लगा कि हो सकता है थर्टी मिनट्स तक तो आप लोग टिक पाते हो, तो ये थर्टी मिनट्स की ही बनेगी। बट अगर आप रिक्वेस्ट करोगे, आप बोलोगे तो हाँ अपन लोग एनसीईआरटी से ही मैं आपको बायो पढ़ाऊँगी, और हाँ इसको अपन वीडियो को लंबी भी बना सकते हैं।
तो इसके अंदर संवलित नलिका प्रारंभ होती है। इसके बाद वृक्काणु में हेयर पिन के आकार का हैनले लूप होता है, जिसमें आरोही व अवरोही भुजा होती है। ये सब मैंने आपको इस वाले डायग्राम में अच्छे से समझाया हुआ है। जैसे ये आरोही भुजा है, ये अवरोही भुजा है, ये हैनले पास है, ठीक है। तो ये सब कुछ अब दोनों डायग्राम एक जगह लाना तो पॉसिबल नहीं होता ना, बट आप पढ़ लो, आपको समझ आ जाएगा। नहीं तो आप बेक करके डायग्राम देख लेना बाद में, या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। तो जिसमें आरोही व अवरोही भुजा होती है, आरोही भुजा से एक और अति कुंडलित नलिका, दूरस्थ संवलित नलिका डीसीटी प्रारंभ होती है और अनेक वृक्काणु वृक्काणुओं की दूरस्थ संवलित नलिकाएं एक सीधी संग्रह नलिका में खुलती है। आपको संग्रह नलिका दिखाई थी ना मैंने, ये वाली, ये वाली जो सीधी है ये संग्रह नलिका होती है, इसके अंदर खुलती हैं ये सारी नलिकाएं। और इसके बाद में जिसमें आरोही व अवरोही भुजा होती है, आरोही भुजा से एक और अति कुंडलित नलिका दूरस्थ संवलित नलिका प्रारंभ होती है। अनेक वृक्काणुओं की दूरस्थ संवलित नलिकाएं एक सीधी संग्रह नलिका में खुलती हैं। अनेक संग्रह नलिकाएं मिलकर चस्कों के बीच स्थित मध्यांश पिरामिड से गुजरती हुई वृक्क वृक्कीय श्रोणी में खुलती है, जिसे अपन ने पेल्विस बोला था ना, उसके अंदर वृक्काणु की वृक्क कणिका समीपस्थ संवलित नलिका, दूरस्थ संवलित नलिका आदि वृक्क के वल्कुट भाग में, जबकि हेनले लूप जो होता है वो मध्यांश में स्थित होते हैं। इसके बाद में अधिकांश वृक्काणु के हेनले लूप बहुत छोटे होते हैं और मध्यांश में बहुत कम धंसे होते हैं। ऐसे वृक्काणुओं को वल्कुटीय वृक्क कहते हैं। देखो अब यहाँ पे वृक्क के भी दो तरह के बता दिया, वल्कुटीय वृक्कक ये वो वृक्कक होते हैं जो कि बहुत कम धंसे होते हैं मध्यांश में, ठीक है, जो बहुत कम धंसे होते हैं वो वल्कुटीय वृक्कक कहलाते हैं। इसके अलावा कुछ वृक्काणुओं के हेनरी लूप बहुत लंबे होते हैं तथा मध्यांश में काफ़ी गहराई तक धंसे रहते हैं, और जो ज़्यादा ज़्यादा गहराई तक धंसे रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें सान्निध्य मध्यांश वृक्काणु कहा जाता है। तो दो तरह के वृक्क हो गए, आप ये ध्यान रखना। जो मध्यांश के अंदर बहुत कम धंसे हुए होते हैं उनको कहते हैं वल्कुटीय वृक्कक, बट अगर मध्यांश के अंदर ज़्यादा धंसे हुए होते हैं तो उनको बोलते हैं जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, ओके। और गुच्छों, गुच्छ से निकलने वाली अपवाही धमनिका वृक्कीय नलिका के चारों ओर सूक्ष्म केशिकाओं का जाल बनाती है, जिसे परिनालिका केशिका जाल कहते हैं। इस जाल से निकलने वाली एक एक सूक्ष्म वाहिका हेनले लूप के समानांतर चलते हुए यू आकार की संरचना वासा रेक्टा बनाती है। वल्कुटीय वृक्काणुओं में वासा रेक्टा या तो अनुपस्थित या अत्यधिक हासित होती है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, वासा रेक्टा किससे बनता है, आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है। तो जो वासा रेक्टा है वो बनाती है परिनालिका केशिका, केशिका है बेटो, कोशिका नहीं है, ओके। तो परिनालिका केशिका से वासा रेक्टा रेक्टा बनता है। अगर आपसे वासा रेक्टा से रिलेटेड कोई सवाल आया तो पूछा जा सकता है कि किसके जाल से, तो जो परिनालिका नालिका केसी का जाल होता है। इस जाल से निकलने वाली एक एक सूक्ष्म नलिका जो हेनले लूप के समानांतर चलते हुए यू आकार की संरचना बनाती है ना, उसी को वासा रेक्टा कहते हैं। और वलकुटीय वृक्काणु में वासा रेक्टा या तो अनुपस्थित होती है, अत्यधिक हासित होती है। अब मैंने आपको दो तरह के वृक्काणु बताए थे, एक तो वलकुटीय वृक्काणु बताया था और दूसरा बताया था मध्यांश वृक्काणु, जिसको जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन भी कहा जाता है। तो जो वलकुटीय वृक्काणु बताया था उसके अंदर जो वासा रेक्टा होती है या तो होती ही नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा हासित होती है। हासित मतलब ना के बराबर, ठीक है, कमी ही बोल सकते हैं वैसे तो इसे। तो आपको ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और हमने वासा रेक्टा देखो यहाँ पे देखा था, ये यून आकार की जो नली जैसा बन रहा है ना, इसी को वासा रेक्टा बोला गया है। अब ये टॉपिक मुझे यहीं बंद करना पड़ेगा और मुश्किल से हम चार स्लाइड्स पढ़ पाएँ, क्योंकि अगर ये स्टार्ट किया तो ये थर्टी मिनट से ज़्यादा की वीडियो बन जाएगी और अगर आप लोग बोलोगे तो ही आगे लंबी वीडियोज़ आएंगी, अदरवाइज़ थर्टी थर्टी मिनट्स की ही lecture आए आए करेंगे अब से, ठीक है। तो जैसा आप बोलोगे वैसा आ, हाँ आपकी आप कहोगे कि एक एक घंटे की मैम वीडियो बना दो, हम देख लेंगे, तो पक्का एक एक घंटे की वीडियोज़ ही आएंगी। क्योंकि मुझे लगा आप लोग नहीं देखते हो, क्योंकि मैंने इतना बार बोला है वीडियोज़ में प्लीज़ कमेंट क्या करो, पता तो चले कौन पढ़ रहा है, कितनों लोग देख रहे हैं, बट आपका रिस्पॉन्स नहीं आता, इसी वजह से ये मुझे थर्टी मिनट पे स्टॉप करनी पड़ रही है वीडियो। बट आप अच्छे से रेस्पॉन्स करोगे, आप बोलोगे कि मैम एन से पढ़ा दो, काफ़ी अच्छे समझ में भी आ रहा है और हमारी हेल्प भी हो रही है, या फिर आप तो मुझे सिर्फ इतना बोल देना कि आपको वन आवर का lecture चाहिए, ओके। क्योंकि मैं अपने शौक़ से पढ़ा रही हूँ, मुझे पढ़ाना पसंद है, आपको अगर पढ़ना है तो आप पढ़िए, तो कोई ज़बरदस्ती तो है नहीं। बाकी आप मुझे जैसा भी हो बता देना, और इसी बहाने कम से कम आप एक दो कमेंट तो करोगे, मैं भी देखती हूँ किस किस के कमेंट आते हैं, ओके। ठीक है, बाय बाय। और वैसे भी है ना, जब हमारी CLASSES हुआ करती थी, मतलब मुझे तो पता है हमारे टीचर्स अगर हमें कुछ बोलते थे कि अगर आपको ये करना है तो हम तो बहुत इंटरेस्ट से करते थे। माना हम लोग एक दूसरे को नहीं जानते फेस टू फेस, बट अगर आप लोग मेरी वीडियो से पढ़ रहे हो तो कहीं ना कहीं आ, वैसे ऑफलाइन वाले टीचर वाली फील तो नहीं, बट एक पढ़ा रही हूँ मैं, आपसे बड़ी हूँ तो आ, या फिर आपसे छोटी भी हूँ तो पढ़ा तो रही हूँ ना, तो आप इतना सा तो सुन ही सकते हो। तो आपको मैं ज़्यादा वैसे भी नहीं बोलती, सिर्फ इतना बोलती हूँ कि थोड़ा सा सपोर्ट कर दो, सब्सक्राइब कर दो, और अगर टाइम मिले तो कमेंट भी करके ये बता दो कि वीडियो कैसी लगी, ताकि मुझे भी लगे कि आप कोई तो देख रहा है, चलो वीडियोस और बनानी चाहिए। सिर्फ इसीलिए बोला जाता है। और जब और ज़्यादा लोग जुड़ जाएंगे तो ये भी बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर कोई हमारे से अपने चैनल से जुड़ रहा है तो एक भरोसे के साथ ही जुड़ रहा है ना, कि थोड़ी सी हेल्प उसकी भी हो जाएगी इस प्रिपरेशन के दौरान। तो चलो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके लिए ज्ञान भी हो जाता है, मेरी बातचीत भी हो जाती है और आपकी पढ़ाई भी हो जाती है, ठीक है। सब एक वीडियो में मिलता है आपको। Bye bye.